Now today we'll be doing the second type of syllogism that is asked in examination. इसमें क्या होता है, डायग्राम दे के होती है, वहीं से डायग्राम बना के होती है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायग्राम्स होती है। से ट्रायंगल बना के होगा, सर्कल बना के होगा, स्क्वायर बना के होगा, रेक्टेंगल बना के होगा, पॉलीगन बना के होगा, और हर किसी का अलग-अलग चीजों को रिप्रेजेंट करता। से triangle must be representing something else, circle must be representing something else. मगर जो ये तीनों चार पांच डायग्राम्स होती है उनमें सब में आपस में कोई मिनिमम कांटेक्ट। फिर आपको नीचे क्वेश्चंस दिए होते हैं, which number represents this, this and this, which number represents this, this and this. फिर आपको कॉमन देखना होता है। क्या देखना होता है? Like I will show you the first thing, I will start. ऐसे इसने एक डायग्राम बनाई है, डायग्राम वहीं से बना के होगी, उसको नंबरिंग करके होगी, नीचे क्वेश्चंस होंगे, फिर आपको देखना है कॉमन। क्या देखना है? You have to look for the common area. Like एक इसमें भी किस्में होती है क्वेश्चंस की, एक किस्म का क्वेश्चन ये आता है। हाँ, ये पहले बेसिक से स्टार्ट करेंगे। ये सर्कल है, हाँ हाँ, सर्कल के अंदर इसने स्क्वायर दिया है, ऐसे स्क्वायर के अंदर इसने ट्रायंगल ऐसे बनाया है, फिर इसने one two three four six sided figure बनाई है, दैट्स लाइक दिस। ड्राइंग हमारी वीक थी पहले से, अच्छा ट्रायंगल से बाहर जा रहा है, हेक्सागन। फिर इसने नंबर्स लिखे हैं three one two, again three four five six nine seven eight one and four. बना दीजिए जल्दी से, प्लीज बनाइए जल्दी से, जल्दी से बनाइए। हाँ हाँ जी, वन दो बार है, थ्री भी तो दो बार है, फोर भी दो बार है।
आराम से बनाइएगा, फिर आराम आ जाइए बेटे, आ जाइए, सिट सिट सिट, कम, जल्दी से डायग्राम बनाइएगा, आज दू-, दूसरे टाइप के क्वेश्चंस है इसमें। Okay, done, have you jotted it down? देखिए बेटा, क्वेश्चंस अब इस प्रकार के पूछे हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, ये एक किस्म है, इसके बाद हम दूसरा टाइप करेंगे इसका। इसने चार किस्म की डायग्राम्स वहां पे दी है, है ना बेटा? There is a square, there is a triangle, there is a circle and there is hexagon, है ना बेटा? चार किस्म की डायग्राम्स है, स्क्वायर है, सर्कल है, ट्रायंगल है और हेक्सागन है। अब पहला क्वेश्चन पूछता क्या है ये, ठीक है, पहला क्वेश्चन लिखिए, which number, which number belongs to all the four figures? Which number belongs to all the four figures? All the four figures. Options इसने दिए हैं थ्री, पहला ऑप्शन थ्री दिया है, सुनिएगा कैसे अप्रोच करते हैं इस क्वेश-, इन क्वेश्चंस को। बी ऑप्शन फोर दिया है, सी ऑप्शन सिक्स दिया है एंड डी ऑप्शन दिया है नन ऑफ द अबव। एक सेकंड, एक second, none of the above, brilliant, ध्यान दीजिएगा, वेरी गुड, ध्यान दीजिएगा। नाउ क्वेश्चन क्या पूछता है, ऐसा कौन सा नंबर है which is common to all the four figures? वो कौन सा नंबर है जो चारों फिगर्स में आता है? जैसे मैं आपको बताऊंगा थ्री, ये वाला थ्री ये किस में खाली आता है, ये वाला फोर किस किस में आता है, स्क्वायर में भी, सर्कल में भी, ये वाला थ्री किस किस में आता है, ट्रायंगल में भी, सर्कल में भी और स्क्वायर या व्हाटएवर यू कॉल दिस। क्या ऐसा कोई नंबर है जो चारों फिगर्स को कॉमन है? जैसे हम ये नाइन लेते, नाइन तीन ही फिगर्स में आता है, किस किस में आता है? ट्रायंगल में आता है, सर्कल में आता है और हेक्सागन में आता है। ऐसा कोई नंबर हमें दिख नहीं रहा है क्योंकि चारों डायग्राम्स का कहीं पे मिलाप।
तीन डायग्राम्स का तो बहुत जगह है, मतलब there are various instances, you got it बेटी, where in three diagrams have a common point, but ऐसा कोई पॉइंट नहीं है पूरी डायग्राम में जहां पे चार गो इतना हमें पता चला, चारों का कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। आप देखिए क्योंकि हेक्सागन को स्क्वायर के साथ कोई रिलेशन है ही नहीं, वो इसको आएगा none of the above. Clear है? क्लियर है? ये ऐसे ही देखना होता है। इन ची-, इन ये जो ये वाले क्वेश्चंस होते हैं इनका सबसे बेस्ट अप्रोच देखने का है, you have to look for the common point, you have to look for the, जैसे अब दूसरा सवाल इसने पूछा है उसमें भी आपको कॉमन पॉइंट ढूंढना है, या आपको बोलेगा जहां मतलब क्वेश्चन है मैं फिर आपको एक्सप्लेन वो करूंगा। लिखिए question, what is the sum of the numbers, what is the sum of the numbers which belong to, which belong to two figures only, two figures only. मगर ये क्या बना, टू फिगर्स ओनली, तीन का कॉमन नहीं, दो का कॉमन। उन सारे नंबर्स का ऐड करो जो दो फिगर्स के कॉमन है। हम देखेंगे कि कौन कौन वैसे नंबर्स है जो दो डायग्राम्स के कॉमन है, दो फिगर्स के कॉमन है। लाइक पहले पहले नहीं नहीं उन सबका ऐड करना है, you have to add all of them. पहले लेंगे स्क्वायर और सर्कल को, ये ऐसे लेना होता है, ऐसे नहीं लेना होता है। पहले ले लो स्क्वायर और सर्कल को, स्क्वायर प्लस सर्कल। बोलो स्क्वायर और सर्कल में कौन से ऐसे नंबर्स है जो कॉमन है? टू और फोर। क्लियर है? आप बोलोगे सर थ्री भी तो है, मगर थ्री ट्रायंगल भी है। ये बोलता है टू फिगर्स ओनली, ये मत बोलता है एट लीस्ट टू फिगर्स। अगर एट लीस्ट बोलता उसमें तीन वाले भी आते हैं। ये बोलता है टू फिगर्स ओनली। क्या बोलता है? मतलब कॉमन जो वो नंबर्स जो कॉमन है दो फिगर्स को। तो हमने पहले लिया स्क्वायर और सर्कल। स्क्वायर और सर्कल का कॉमन कौन सा है? हाँ, two and four, brilliant, two plus four, very good. और बोलिए कौन सी डायग्राम आपको लगती है? Very good, hexagon and circle. Hexagon and कौन सा नंबर कॉमन है हेक्सागन एंड सर्कल को? एट है ना बेटा, है ना? Hexagon and circle, very good, hexagon and circle that is eight. Clear है आपको? हर इन्हें क्या अकोइन सारी पूरे इसमें। और बोलो कौन कौन सा है? हेक्सागन एंड ट्रायंगल, मगर ये तो सर्कल भी है, ये वाला नहीं आएगा, मत आएगा, वरना नाइन भी आता, मगर ये तीन तीन का है, है ना बेटा, ये तीन तीन का है। और देखिए और कहां पे आपको लगता है? Six, six that is triangle and circle, बस और कहीं पे कॉमन नहीं है। बाकी है कॉमन मगर वो तीन तीन वाले कॉमन है, हमें लेने थे दो फिगर्स जहां पे कॉमन है। You got it clearly? Very good, triangle and circle. हाँ बोलिए बेटे।
कितना है? 6। तो इन सब का ऐड करेंगे, 8 6 is 14, 14 6 is 20, 20 is the answer. You got it? This is one level of question which is asked there. You got it clearly? मैं समझाऊंगा बेटे। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, आप थोड़ा आगे आ जाइए, आ जाइए, कम कम, कोई बात नहीं, I can repeat 10 times, you don't need to worry about that. आ जाइए बेटे आगे। <clears throat> अ, पहला जो दिखाया वो आया, पहला वाला ब्रिलियंट। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा था, what is the sum of the numbers, what is the which belong to two figures only, which is common to two figures only. हमने देखा कॉमन पॉइंट कहां कहां पे है। पहला कॉमन पॉइंट दो का कॉमन पॉइंट, तीन का, अगर ये वाला 3 देखेंगे ये 3 का कॉमन है, किस किस का है? स्क्वायर का, सर्कल का और ट्रायंगल का। ये वाला हमें लेना, हमें ये वाला पॉइंट लेना है। पहले हमने देखा सर्कल और स्क्वायर में कॉमन क्या है, सर्कल और स्क्वायर में कौन सा एरिया कॉमन है ये, तो वो कौन से नंबर्स है? 4 और 2, लिया हमने 2 एंड 4। और हमें लगा हेक्सागन और सर्कल कॉमन है, 2, 3 का नहीं। अगर मैं ये 9 लेता ये 3 का एरिया है, किस किस का है? ट्रायंगल, सर्कल एंड हेक्सागन। 4 एक ही का है, वो ये भी नहीं लेना है। ये 8 2 का है, सर्कल का भी है और हेक्सागन का है, और ट्रायंगल प्लस सर्कल भी एक जगह मिल रहा है यहाँ पे। बाकी ये जो 5 और 7 है ये एक ही के हैं। 4 लिया हमने, 3 तीनों का है, 9 तीनों का है, 1 एक ही का है, वो ये वाले आएंगे नहीं, हमें दो दो वाले लेने हैं जो दो फिगर से कॉमन है। 2 4 is 6, 6 plus 8 is 14, 14 plus 6 is 20। इनका ऐड करना था। You got it clearly? Everyone got it? Brilliant. Next question. Exactly, देखो अब क्या बोलता है, what is the product of the numbers, ऐसे what is the product of the numbers which belong to, which belong to three figures only, which belong to three figures only, जो तीनों का कॉमन है, दो का नहीं, जो तीन टाइम पे गोबर which belong to three figures only, जो तीनों का कॉमन एरिया है। हम देखेंगे तीनों का कॉमन एरिया कहां कहां पे हो रहा है। पहले ही आप ही ने बोला 9, देखो 9 किस किस का है common? 9 triangle, hexagon and circle, वो 9 एक है, और ये और इनमें आपस में मल्टीप्लाई डालना है, इनमें आपस में मल्टीप्लाई डालना है।
और कौन सा कॉमन है? 3। 9 थ्रीज आर 27। और कोई कॉमन, मतलब 3 वाला कोई common? 9 threes are 27, that means 27 is the answer. So we were here looking for those numbers which belong to three figures, wherein three figures meet and have a common point. वैसे दो ही नंबर से थे ना। अब देखो बेटा, 9, why 9? 9 किस किस का है बेटी? ट्रायंगल और सर्कल और हेक्सागन। ब्रिलियंट। गोना ये न्यून। क्या हम ये 3 ले सकते थे? ये वाला 3 लेना था। क्यों? This 3 belongs to 3 figures. Triangle में भी है, सर्कल में भी है और स्क्वायर में भी है। 9 threes are 27, that is the answer. You got it clearly? Next, very good. एक ये अच्छा है। What is the, अम सत गि तुम प्रैक्टिस पत बाकिन। What is the sum of the numbers? What is the sum of the numbers which belong to, which belong to one figure only? जो एक ही फिगर में है, एक ही फिगर में पहले ये है 1 और 3 है ना बेटे? वेरी गुड, 1 प्लस 3, हाँ अक्सर गोड़ा ये 1 प्लस 3 और ये वाला 4 है ना, ब्रिलियंट, वेरी गुड, और प्लस ये वाला 1, वेरी गुड, प्लस ये वाला 7, प्लस ये वाला 5, ये तो ये कड़ मगर पका असल, वेरी गुड। सात पांच गई बाह, त्रुवा, 13 4 17, 17 3 20, 21 is the answer. Last का क्वेश्चन कर लीजिए, इसका लास्ट का ये ओसु तुम आदि कोर्मुत तो वन ये। What is the product of the numbers? What is the product of the numbers which belong to, which belong to two figures only? वो हमने ऊपर निकाले थे ना, टू फिगर्स वाले कौन कौन से थे? 2 4 6 8, 2 4, और अब निक-, जहां ये आया था, आ यस, पहला पार्ट कि दूसरा, प-, दूसरा पार्ट, हाँ 2, मगर उधर इधर प्लस नहीं कर रहा है, इधर क्या करना है, multiple, go 2 into 4 into 6 into 8। Clear है? मैथ इजी बनाते हैं। सिक्स एट जा क्यों रहो, forty eight, forty eight to जा ninety six, ninety six four जा three hundred, three hundred something, ninety six into four, three, three eighty, three ninety four. Clear है?
मैंने तो पहले ही बोला था 384, 384 आना चाहिए ना, क्यों? सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स को चार बार करो, हर किसी का चार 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 सोलह, चार सौ में से सोलह काटो 384। मैथ को इजी बनाओ ना, देखो ना बेटे, without even using pen and paper, बस वो कोई कैलकुलेटर छुन सवाल ही, पेन एंड पेपर भी यूज नहीं किया, सिंपल। सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट को दो बार करेंगे दैट इज 96, 96 को चार बार करना है, 96 को कितनी फर्क है 100 के साथ, चार को अगर हम 100 लेते चार बार कितना आता, 400, मगर चार चार बार काटना है, 400 माइनस 16 दैट इज 384। सिंपल इशू बना हुआ, मैथ इशू सिंपल बना हुआ, बेसिक कुछ कैलकुलेशंस सिंप्लीफाई किया करो। तो दिस इज, ये अब आप बोलोगे सर आपने कैसे जल्दी जल्दी किया, हमने दूसरा क्वेश्चन किया था ना, उसमें इनका एड लेना था, यहाँ पे इनका प्रोडक्ट लेना। यू गॉट इट क्लियरली? तो नेक्स्ट क्वेश्चन विल डू, आप जो लेट थोड़ा आए आपको समझ आएगा, बेस उससे लिए वहाँ तो क्या गो, अच्छा अच्छा घर, ठीक ठीक ठीक, फिर देन एक्सेप्टेड एक्सेप्टेड। चलिए बेटा नेक्स्ट करेंगे बेटा क्वेश्चन। हाँ ये जबरदस्त क्वेश्चन है, <clears throat> थोड़ा सा डिफरेंट अब, हाँ एक level higher. Shall I rub this? Shall I rub this? Brilliant. आगाह कर सर, एक स्क्वायर दिया है, एक सर्कल दिया है और एक ट्रायंगल दिया है। अ, बेटे पेन मांगिए इनसे मारकर अच्छा सा, इनको, अ, व-, ये लिखे हैं letters E, then you have D, then you have B, then you have A, then you have C, then you have F. ठीक है, आने दीजिए इस बच्चे को तो आप बताएंगे सवाल कैसे इस पे आते हैं। ठीक है, हम्म, क्या लाएगा?
इंक भर लिया उसको लाएगा।
अच्छा चलिए बेटा, ये डायग्राम है बेटा, ठीक है। सर्कल कुछ अलग चीज रिप्रेजेंट करता होगा, स्क्वायर कुछ अलग चीज रिप्रेजेंट करता होगा यहां पे, और ट्रायंगल कुछ अलग फिनोमिना रिप्रेजेंट करता होगा। मगर ये उन तीन फिनोमिना को बेटे रिप्रेजेंट करता है जिनमें जरूरी कॉमन होगा। क्या ये तीनों कहीं पे मिल रहे हैं ना? अब देखो पॉइंट बी पे ये तीनों मिल रहे हैं, है ना, पॉइंट बी। वो इसमें सम वाली रिलेशनशिप तीनों को आपस में ऑब्वियसली, तभी तो डायग्राम्स को मिलाया है ना। अगर सम वाली रिलेशनशिप नहीं होती क्या डायग्राम्स का कोई कॉमन मिनिमम पॉइंट होता? आप देखेंगे कौन किसको रिप्रेजेंट करता है, वहीं से आपको क्वेश्चन में दिया होगा, वहीं से बोलता है, बोलता है the triangle represent school teachers. Triangle किन को रिप्रेजेंट करता है? ये वाले जो ये ट्रायंगल है ये स्कूल टीचर्स है, these are school teachers. Very good. School teachers who work in schools, चाहे गवर्नमेंट स्कूल्स हो, प्राइवेट स्कूल्स हो, कोई भी स्कूल हो। And then square, square represents married persons. यम तावनस लगमत हाँ? Married persons, married persons. And circle represents जो बहुत लकी लोग हैं, persons living in joint families, persons living in joint families. But then it has its own challenge, but it's a blessing. Yes? Persons living in joint, क्या ऐसा दुनिया में पॉसिबल है ना, कोई इंसान ऐसा होगा जो स्कूल टीचर भी होगा, रियल लाइफ में आप देखो, और मैरिड भी होगा और ज्वाइंट फैमिली में भी रह रहा होगा, है ना? नहीं वो भी है, यस, वेरी गुड। क्वेश्चंस ऐसे ही पूछता है, क्वेश्चंस देखो अब कैसे पूछता है ये। इसने आपको ये दिया, अब ये आपको बोलेगा ऐसे लेटर आपको बोलना है ना कौन सा है वो, वो लेटर्स कर रहे हैं ना, तो क्वेश्चन हम देखेंगे क्या इसने पूछे। You got it? सवाल का फिनोमिना आपको समझ आया? अब आपको बोलना है which letter represents, say school teachers. हाँ अच्छा किया, एक दो मिनट डाल के रखना चाहिए इंक। चलिए नेक्स्ट लिखिए क्वेश्चन। क्या कित के छुप मैरिड पर्सन, सवाल ये ऐसे पूछता है, married persons Living in joint families, आराम से what we, we, we have to be very calm while solving these questions because these are easy. With overconfidence you may lose the numbers. Very calmly you have to see what मांग क्या रहा है। मैं इसी क्वेश्चन के फिर इधर उधर इसी को करूंगा। Married persons living in joint families, living in joint families but not working as school teachers. Very good, but not working as school teachers. Akshay but not working as school, but not working as school teachers is represented by, is represented by. देखो बेटा क्या बोलता है, स्कूल टीचर कौन सा है? ट्रायंगल। बोलता है वो वाला लेटर बोलो जो सर्कल और स्क्वायर का कॉमन है मगर ट्रायंगल में नहीं आना चाहिए, वो कौन सा है? डी। या आपको समझ आया? आपको इसको ऐसे नहीं देखना है स्कूल टीचर कौन है, आपको स्कूल टीचर का याद रखना है। स्कूल टीचर ट्रायंगल है, वो ट्रायंगल का ये हिस्सा नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन कहीं मैरिड पर्सन्स, मैरिड पर्सन कौन है? स्क्वायर, वो स्क्वायर होना चाहिए। Living in joint families, joint family कौन है? Good, circle, but not working as school teacher, वो ट्रायंगल का हिस्सा, वो इनका दोनों का जरूरी होना चाहिए। Married persons living in joint families, sorry married person ने क्या, सॉरी मैरिड पर्सन तेल ए ना, but married person living in सह तेल डी तो बी त, but not working as school teacher. Clear और ना, but not working as school teacher, so you have to exclude B from it. ख्याल रखना। अगर अब इसने ऐसे पूछा होता सवाल, आप लिखिए married persons, married persons living in joint families, married persons living in joint families, इतना ही पूछा होता। विच विच इज, हाँ कल बीमारी पे ए गई बेजार। Married persons living in joint families is represented by suppose married persons and living in joint families, and living in, वो मैरिड भी होना चाहिए और ज्वाइंट में भी होना चाहिए, वो है ना डी और, क्योंकि ये मत बोल रहा है स्कूल टीचर नहीं होना चाहिए, आप समझिएगा गुबरा क्लियरिटी, इसीलिए मैंने जानबूझ के इस क्वेश्चन को ये किया ताकि आपको दोनों ये समझ आए। पैराडॉक्सेस है ये दो। पहला था, पहला जो इससे हमने पहले किया, married person living in joint family, वो खाली मैरिड नहीं, वो बेटे ओ इधर, वो खाली मैरिड नहीं लेना है, मैरिड भी और ज्वाइंट भी, but not working as school, वो देयर वाज क्लैरिटी, वो हमें ट्रायंगल का हिस्सा लेना अभी ये बोल रहा है married person living in joint family. School teacher के बारे में कुछ बोल रहा है, वो हो भी सकता है स्कूल टीचर, नहीं भी हो सकता है स्कूल टीचर, इसीलिए इसको आएगा डी बी और D and B, because D is someone who is married and is living in joint family, and B is also, but he is additionally a school teacher. He is silent about school teacher. We do not have to consider. Clear है? ये REASONING मैं आपको, आपको समझ आया? मैं और बोलूं, एक सेकंड, मैं और बोलूंगा। अ, क्या उस गॉड सवाल, ये मैंने जानबूझ के इसको किया ना ताकि आप लोगों को ये हमेशा के लिए याद रहे। पहला सवाल क्या था? Married joint but not school teacher. वो मैरिड और ज्वाइंट जरूरी, मैरिड और ज्वाइंट, मैरिड और ज्वाइंट कौन कौन सा है? डी और B, but not school teacher. वो हमने बी को क्या किया? एक्सक्लूड। आई शाबाश। अब बोल रहा है मैरिड एंड ज्वाइंट, वो हो भी सकता है स्कूल टीचर, नहीं भी हो। क्या ये स्कूल टीचर के बारे में कुछ बोल रहा है? Is he, is he asking anything about this? वो चांसेस है होने के भी और नहीं भी होने के। तो वहां पे आपको जब ऐसा क्वेश्चन आएगा आपको जरूरी ऑप्शन होगा डी एंड बी। ये मेरी बात हमेशा याद रखिएगा, कभी भूलिएगा नहीं। जो जरूरी नहीं डी योत, क्योंकि बी को ये बोल रहा था एक्सक्लूड करो, अभी ये बी को नहीं बोल रहा एक्सक्लूड करो, आपको जरूरन बी को भी आप सम एक्सक्लूड मत करेंगे अभी, क्योंकि he is saying married persons living in joint families.
ये डिपेंड करेगा फिर ऑप्शन पर।
Options पे नहीं, मगर ये आसिम जरूरी ऑप्शन दितमुत।
वही ना, अगर दिया है ऐसा ऑप्शन बी एंड डी, नहीं दिया हो तो
एग्जैक्टली ऐसा ऑप्शन आपको ये हमेशा ले बी एंड डी एस, फिर वही जैसे हमने स्टिक किया, मगर सिर्फ ना यम ज़ स्टेटमेंट हुतन ये एक्सक्लूड हुत करा, एक्सक्लूड तब करना है जब लिख के होगा एक्सक्लूड करना है, ये रूल है। एक्सक्लूड तब करना है जब लिख के होगा एक्सक्लूड करना है, वरना लेना है। लिखो नेक्स्ट, <clears throat> लिख सर पर्सन्स, एक अच्छा क्वेश्चन है, persons who live in joint families, who live in joint families, जो जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, वो that means necessarily they have to be the part of the circle. अगर युतुई पर्सन्स, अगर सपोज मैं, अब क्वेश्चन तो बड़ा है, <clears throat> अगर इतना ही होगा persons living in joint families, एक नहीं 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 ना गलत छू ना माना, persons living in joint families E D B, पत तिम बेय क्या मगर joint family, very good, now you understood the concept. Persons living in joint families युतुई छु भाई जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, पत सह क्या छु यह तमिक पृछान, जॉइंट फैमिली में कौन कौन इधर रह रहा है एग्जैक्टली। अगर ये खाली बोलेगा persons only living in joint families, फिर ई आया समझ? यह इथे कन दिमागस करुन कम। चलिए, persons who live in joint families are unmarried, गो मैरिड नहीं होने चाहिए, गो स्क्वायर का पार्ट, स्क्वायर का पार्ट गो खुद ही कौन एक्सक्लूड हो जाएगा इसमें से, डी। आया समझ? Who are unmarried and do not, and do not, and do not work as school teachers. आय शाबाश, and do not work as school teachers. गो वो पर्सन्स जो जॉइंट फैमिली में खाली रह रहे हैं मगर क्या है, unmarried, that means they shouldn't be part of the square and are not living in and are not school teachers, they shouldn't be the part of the triangle. So इसमें कौन सा आएगा खाली? Very good, you got it, you got it gentleman, clearly everyone you got it? मौलवी साहब आपको समझ आया, क्लियरली समझ आया? You got it? आपको वहां से समझ आया? You got it, brilliant, nice. Next, married teachers, married teachers, अगर इतना ही बोलूंगा मैं, मैरिड टीचर्स, सी, मैरिड ना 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 ना, मैरिड टीचर्स, सी तो ये नहीं क्या, सॉरी मैरिड, ना ना, मैरिड टीचर्स, मैरिड भी और टीचर भी, कैसे बेटे C, a married teachers, married as well as teacher. हाँ मैं क्या हो गया, married teacher, only C, only C. मैं मा वोन married as well as teacher, मैं मैरिड टीचर, go who is married and should be a teacher, which is the B. कैसे है? बी तो खाली टीचर है ना, यस बी भी आएगा ना, वो भी मैरिड है ना, और सर, अ, स्क्वायर का पार्ट है ना, मगर ज्वाइंट फैमिली के बारे में मत कुछ बोला है।
वो भी आएगा।
Married, you are right, hundred percent right. यहां से ये वाला ग्रुप मुझे कन्विंस होना चाहिए। बह वनान married teacher, married teacher, C and B, married teacher, जो मैरिड भी है और टीचर भी होना चाहिए। कौन कौन है? सी क्या है? Married as well as, B क्या है? मैरिड एज वेल एज, मगर ये ज्वाइंट में भी रह रहा है, मगर ज्वाइंट के बारे में मत ही कुछ बोलता है। So married teacher, you got it?
ये रह भी नहीं सकता न्यूक्लियर फैमिली।
मगर वो मत बोला है, एक्सक्लूड तब करना है जब एक्सक्लूड बोला होगा करने के लिए। आया क्लियरली समझ? और बोलूं, और बोलूं? चलिए, मैरिड टीचर्स, क्या वाइन ये चैनिस सवाल जवाब ये, married teachers living in joint families, Very good, B only. Married teachers living in joint families, वो तीनों है, मैरिड भी होना चाहिए, स्कूल टीचर भी होना चाहिए और जॉइंट फैमिली में भी रह रहा होना चाहिए, वो, वो बी है, है ना? वुच ٲدۍ ओसै ژےٚ बह आई समझ ٲदۍ यी हा बी त सी त, क्या सह मैरिड तो टीचर योत। अभी तीनों है, married as well as school teacher as well as living in a joint family, that is B. Rule है इसका एक ही चीज, एक्सक्लूड तब करना है जब एक्सक्लूड करके लिखा होगा, वरना एक्सक्लूड नहीं करना है। You got it clearly? Now will do a next one ऐसा ही थोड़ा सा और ये <clears throat> जिसमें और ये होंगे। तो मत दार त्रामत यल AC, that's why AC is not working. Fan बंद करो, लाइट है, हाँ हाँ वो वाली। फैन बंद करो बेटी, आप बेटा फैन बंद करो। अगर तीस हजार भी आपसे फी मांगेंगे हम, वो भी कम है, एसी लगा है। चलो अब जिस क्लास में है मगर है, धीरे धीरे लगाएंगे हम हर जगह। चलिए बेटा नेक्स्ट। ऐसा है बेटा, इसमें चार डायग्राम्स बनी है। ट्रायंगल बना है एक, ट्रायंगल के अंदर एक सर्कल बना है, एक स्क्वायर है, मगर स्क्वायर का रीच ट्रायंगल से बाहर नहीं है, और एक रेक्टेंगल बना है। ड्राइंग हमेशा हमारी वीक थी ऐसे। One, this is nine, this is eight, this is eleven, <clears throat> then you have seven, then you have six, then you have two, then you have five, then you have three, then you have four, Then you have 10. और हर कोई हर किसी अलग फिनोमिना को रिप्रेजेंट करता है। जो सर्कल है, सर्कल जो है वो रिप्रेजेंट करता है ग्रेजुएट्स को। जो रेक्टेंगल है वो रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को। अब न कहिएगा हर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय ग्रेजुएट होता है, बहुत सारे हैं जो एट्थ पास भी लगे हैं। रेक्टेंगल रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को। स्क्वायर रिप्रेजेंट करता है, स्क्वायर जी रिप्रेजेंट करता है क्लर्क्स, जो क्लर्क लेवल पे लगे हैं, क्लर्क्स। ट्रायंगल रिप्रेजेंट करता है अर्बन पीपल, शहरी बाशिंदे, नॉन अर्बन अर्बन, अर्बन पीपल। ठीक है, बनाया आप लोगों ने? बनाइए जल्दी से। ब्रिलियंट। ट्रायंगल अर्बन पीपल को रिप्रेजेंट करता है। जरा मुझे बोलिए वो नंबर, वो number, tell me that number which represents a person who is all the four. Very good. 6, not 5, 6. Brilliant, very good, wonderful. Because 6 is a part of the rectangle, it's a part of the square, it's a part of the triangle, and it's a part of the... You did it in a whiff now. Well, you have to necessarily find the common area of those diagrams. First, you have to have a look at the diagram, which diagram represents what. Suppose triangle represents urban people. अब आपको मैं बोलूंगा, which number represents urban people? What was, what was? Which number represents urban people who are not working as government employees, are neither clerks nor graduates?
Yes, that is 9 and 3. Brilliant. है ना बेटा? Which numbers represent persons who are urban? Who are urban means they have to necessarily be the part of the. अगर मैं इतना ही बोलूंगा which are the numbers who represent the people who are urbans, सारे ट्रायंगल वाले नंबर्स आएंगे 9, 4, 8, 11, 7, 6, 2, 5, 3। मगर मैं आपको अब बोल रहा हूं अर्बन में शॉर्ट डाउन करके, those people who are urban but are not working as graduates, वो सर्कल का part not working as graduates, वो एक्सक्लूड जब बोला करने के लिए एक्सक्लूड करो। Not working as government employees and are neither working as clerks, तो वो जो खाली खालिस ट्रायंगल का एरिया है, ट्रायंगल का एरिया खाली कौन सा है? 9 एंड 3, ये भी है ना, ये 9 भी और 3। क्लियर है? क्लियर है? This is how you have to approach these questions. जब एक्सक्लूड बोला है करने के लिए तब एक्सक्लूड करो, वरना एक्सक्लूड मत करो। लिखो next. Okay, the question is like this. ये अच्छा क्वेश्चन इसने पूछा है। Which of the following statement is true? हमें देखना है कौन सा सच है। ये अच्छा क्वेश्चन है। Which of the following statement is true? हम चारों को एक एक करके देखेंगे, फिर देखेंगे क्या सच है कि सही है कि गलत है। हाँ, ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉईज, इसने पहला क्वेश्चन पूछा है, all government employees, government employee कौन है? Rectangle. All government employees are clerks, गलत। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉईज आर, फिर सारा रेक्टेंगल किसके अंडर आना चाहिए था? स्क्वायर के under. All government employees are, क्या ये स्टेटमेंट सही है? ये गलत है, ये फॉल्स है। क्यों? All government employees, who are government employees? Rectangle, 5, 6, 7, 2 and 1, these are government employees, they are all clerks. क्या इसमें ये सारे क्लर्क्स है? कहां है? 5 तो क्लर्क नहीं है, 2 तो क्लर्क नहीं है, 1 तो क्लर्क नहीं है, 7 और 6 खाली क्लर्क है इनमें, वो ये गलत है। आया समझ? बेशना इस ऑल पोर्मुत, ऑल में पूरा समाया होना चाहिए, फिर पूरा स्क्वायर, सॉरी पूरा रेक्टेंगल किसके अंडर आना चाहिए था, वो अंडर नहीं आए। जैसे पूरा स्क्वायर किसके अंडर आया है? ट्रायंगल के अंडर। आया समझ? आया समझ? Very good. Next, some government employees, दूसरा स्टेटमेंट है, आपको देखना है ये सही है कि गलत है।
Some government employees are graduates. Some government employees are graduates as well as clerks. As well as clerks. Some government employees are graduates as well as clerks. क्या कोई कॉमन एरिया है सर्कल, रेक्टेंगल और स्क्वायर को? 6। सर्कल, रेक्टेंगल और स्क्वायर, और वो अर्बन भी है, मगर ये मत अर्बन के बारे में कुछ पूछ रहा है तो होने दो अर्बन भी, हमें कोई फर्क। वो ये है पॉसिबिलिटी, ये, ये, मगर अगर बोलता बट और नॉन अर्बन, वो पॉसिबिलिटी, वो पॉसिबिलिटी नहीं थी। अब ये इस सवाल को थोड़ा और नैरो डाउन करेंगे। देखिए बेटा क्वेश्चन इधर दीजिए, बोल रहा था, ये हमें बोलना है सही है कि गलत, ये सही था। Some government employees are graduates, what अगर युतुई आशा, some government employees are graduates, rectangle और सर्कल का हिस्सा, रेक्टेंगल और सर्कल का हिस्सा क्या है? 6 और 5। मगर आप बोलोगे सर 6 तो स्क्वायर में भी है, क्या ये बोल रहा है स्क्वायर के अंडर नहीं होना चाहिए? तो लेना है, क्लियर है। अब ये बोल रहा है some government employees are graduates as well as clerks. Clerk कौन है? क्लर्क है स्क्वायर, वो वो जरूरी स्क्वायर का भी हिस्सा होना चाहिए। वो उसका ये बेचारा 5 खत्म हो गया तो वो कौन सा आ गया अब 6, क्योंकि ये 6 में भी आया। मगर अगर लिखा होगा but not working as urbans, फिर वैसा कोई था, but not sorry non urbans वैसा कोई था, वो उस ट्रायंगल का पार्ट नहीं होना चाहिए था, मगर वो पॉसिबल नहीं था। क्लियर है? क्लियर है? Next, all government employees are graduates, गलत। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज आर, पूरा रेक्टेंगल सर्कल में आना चाहिए, क्या आ रहा है सर्कल में? नहीं आ रहा है, पॉसिबल ही नहीं है, कहते छु। चलिए नेक्स्ट, क्लियर है बेटा? तो और एक क्वेश्चन आपको देंगे, कर लीजिएगा। Shall I rub this? ये भी थोड़ा डिफरेंट है, ऐसा ही ऐसे क्वेश्चन। वारो बुझ कुरी तलाया छप करियो। हाँ सम वाला ब्रिलियंट है ना, ये चाइनीज है ये वाला सर्कल। पेंटर and musicians, है ना ऐसा दुनिया में हो गए ना बहुत सारे ऐसे जो चाइनीज भी होंगे, पेंटर भी होंगे और म्यूजिशियंस भी होंगे। क्या बना? म्यूजिशियंस। आपको बड़ा रहम है, क्लास में चार लड़कियां एटलीस्ट है, वरना आपको बोल देते कहीं। ये बड़ा रहम है आप लोगों पे। ए बी सी, ये बहुत बड़ा रहम है, you should be thankful. D G E and F. Clear है बेटा? लिखिए बेटा क्वेश्चन पहला। Chinese who are painters but not musicians. Chinese who are painters but not musicians. B, yes, क्योंकि C इसमें only B, only B. क्या बना? Chinese who are painters, चीनी ते तो पेंटर ते। क्लियर है बेटा? अगर वन यहाँ Chinese and painters, Chinese and S, उसमें बी और सी भी, क्योंकि तब ये एक्सक्लूड नहीं कर रहा था। Very good, very good, you are understanding things now. Next, painters, बोझ बोझ क्या छोड़ना, painters who are neither Chinese nor musicians. Oh, very good. F. Painters, खाली पेंटर्स, खालिस पेंटर्स, ना चीनी है ना म्यूजिशियंस हैं, वो पेंटर वाले एरिया में जो आएंगे। This is how you have to do these questions. Next, Chinese who are musicians but not painters. Chinese who are musicians but, क्यों गई? Chinese who are musicians. D, yes. Only D. Not painter. C छुना पेंटर ते। या बे मा छु ए निवान, वुच मा ژھوٚرُے चाइनीज वनान। छुना वनान चाइनीज who are musicians, तिम चीनी यम म्यूजिशियन ति छ। वो डी ए कैसे होगा? ए होगा खाली ओनली चाइनीज। क्लियर है? क्लियर है? अच्छा, Chinese who are painters, Chinese who are painters as well as musicians, C है ना, तीनों का common. Chinese who are painters as well as, clear है? नेक्स्ट करेंगे इंशाल्लाह। ये रोक दीजिए बेटा, बेटा।